अग्साइट सफ नाइट्रोजन कौन कौन से पता है तुम बता अच्छा नो बोलो और एंटू राइट एंटू अटू एंटू थ्री एंटू फाइब का नाम नहीं सुनो ओहां तो बेसिकली एक और होता है एंटू फाइफ और एनुटू जनरली किस फार में एक्जिस्ट करता है एंटू फॉर की फार्म में ठीक है नाम अगर देखें तो एंटू कौन सी क्या ऐसा है नाइट्रोजन नाइट्रिक औक से और यह अग्षाइब कारवन डायोकसाइड कि तरह नाइट्रोजन डायोकसाइड टू अट्री हो जाएगा डायोकसाइड अर्शेंट फॉर्ट तो यह पांच औक साइड्स है और जहीं मैं एक सवाल आया है और फिर एंटू ओ थ्री तो इनकी पूछी जाते हैं रियक्शन पूछी जाते हैं तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं एंच्वर एंटू करेंगे यह रियक्शन हमने अल्रेडी डिस्पेस कर रखे बताओ क्या बनेगा प्रड़क्त बता टू एच्टू निकलेगा तो क्या बचेगा एंटू और नुट्रल ऑकसाइड है ना है निट्रल ऑकसाइड है और कलर लेस्ट भी है लाफिंग सब्सक्राइब कोई तरीका बदा सकता है तो निकलता है पर कुछ मेटल्स हैं जैसे की कॉपर लैड अलुमीनियम इन लोगों के साथ क्या निकलता है निकलता है याद आ रहा है तो कॉपर प्लस एचे नो त्री क्या-क्या प्रड़क्स देगा बताओ लोवर ऑक्सिडेशन स्टेट हायर ऑक्सिडेशन स्टेट ओके एनो लेसे च्टेट यह ना तो यह हमारे पास प्लसेज हो गई एनो क्या तुम्हें पता है एनो भी न्यूट्रल होता थी नूट्रल ऑक्साइड्स होते हैं और नेक्स्ट अपन बात कर लें और टू की एनो टू क्या बस यहाँ पर कंसेंट्रेटेड यूज कर लेता क्या बन जाता सी यू एनो ट्री होल ट्वाइस प्लस देणो टू प्लस एक्टू नेक्स्ट मैं अगर तुमसे पूछू क्या एंडो टू को अगर मैंने पढ़ा रखा पहली बात क्या एनो टू पैर मैंगनेटिक यह बताओ यह तो हमेश्य पैर मैंगनेटिक होगा और यह सब्सक्राइब करने पर क्या बनाएगा लाई टू यह पन्हों इसे पड़ाओ रखा है लाई टू प्लस अनुटू प्लस ओटू है ना ऐसे ही अगर मैं पीपी ले लूं दिस इस अल्सवेरी इंपोर्टेंट पीपन थ्री होल ट्वाइस को हीट करूंगा तो अधिंग पीवी ओ बन रहा था प्लस अनुटू सेम जैसे उपर किया ना एक ऑक्साइड प्लस नू तो यह पूल सकते कि बताओ ऐसे सवाल पुच्छे जाते हैं इंटीजर टाइप में डिटर्माइन विच अफॉलाइंग विलिप्रेट एनुटू गैस ऑन इतिंग पत्ता होना चीए थीक है एन ओटू की बात हो गई एन टू फॉर और एन ओटू की प्रॉपर्टी एक दम से मोगी क्योंकि वह बस करके ही बना है एंडा ऐसा कुछ नया नहीं बना है हाँ है है बात कर लेता हूं एं टू अ तरी तो एक अगर याह कि इन थो थरी बनेगान जा यूँट्व में प्लस टो एक में प्लस व्र दोना का इवरेज लेने पें तू टू बन जाते राइट हाँ कि अगर मैं थोड़ा थोड़ा याद आ रहा हो तो सबसे पहले यह बनाएगा और फिर यह बचा है यह वापस क्या बना सकता है अगर मैं इसको एक ही स्टेप में लिख दूँ तो क्या है एक सब्सक्राइब को पानी में डालते हैं तो एसेट बनता है बता सकते हो कौन साइसेट बनेगा अभी अभी अपने उपर आसेट देखे नाइट्रोजन की अपनेशन स्टेट बता आरे बात समझ में एक और रियाक्शन हाला कि इत्ती दादर नहीं पूछी जाती एंटुओ थ्री प्लेस एने विच एनिगेस कि क्या बन सकता है ठीक है यह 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 रियक्शन तरी जाद नहीं पूछी दाएगी है इसका तुम से सवाल पुछता है बहुत अच्छा है एंटू और फॉर को अगर पानी में डालूंगा तो क्या बनेगा है यहां पर है एच एक यह प्रॉज निकल लिए है न तो एन टूफ ओर जैसे एंटू फॉर को पानी में डाला है कुछ दी हाडरेटिंग एजेंट यहां पर पानी में डाल रहते हैं पानी निकालेंगे उसमें से पानी निकाल निकाल लागशान स्टेट से मौने वाली मैं तो मैं बताता हो जाया तो फिर फोर हो जाया है सब्सक्राइब हो जाया और स्पेसिफिक लिए दोनों क्योंकि इन में क्या है मैक्सिम स्टेट है ऑक्साइट की जादा होगी ना पानी लेने की लोग तो फिर हीट की प्रजेंस में करेंगे इन लोग फिर भी उतना इफेक्टिव नहीं रहेंगे तो हम लोग क्या कर रहे हैं अब इनका यूज करें देखो अगर मैंने यूज कि इसके चैनल त्री और प्लस फाइब तो अगर मैं इसमें डिहाडरेट कर दूं पानी निकाल दूं तो जो भानेम से चाहिए मैं क्या है किसकी त्या फ्लस फैरी कई है इसकी ब्लस फाइब गरों रहें पानी ले लेगा है ना तो ना ना क्योंकि पानी ले रहे हैं तो बताओ इसमें से तो पानी जाएगा तो यह एसेड का और और बनेगा और यह बनाएगा और पी फॉर टेन उसने पानी ले लिया तो क्या वह तो एसेड बना लेगा और थोड़ा पानी लगेगा यह उसका ही एच पी ओ तरी आदर है में इसमें भी प्लस फाइव यह बनता है वेरी इंपर्टेंट यह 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 ट्वेंटी ट्वेंटीवन में रियक्शन एचेन फ्लस वह पूछे करा है कि इनकी रियक्शन से क्या बनेग तो फ्लस फाइव को दोनों प्लस फाइव ही वेरी में बहुत अच्छी रियक्शन नाइट्रोजन पेन्ट औक सइट को डारेट पानी में डालता तो तुम बोली देते की सरह चनत्री बनेगा है वहीं पर अगर मैं टॉफाइब को अगर हीट करूं और डिकंपोस करने की को पुशिश करूं अच्छे चलो इसी से कर बात अगर एंट फाइव को पानी में डाला तो एक नो थी बना एच नो थी में से पानी नीकालूंगा तो क्या एंट फाइब बनेगा इसलिए उसको एनाइडराइड कहा जाता है यह क्या है एनाइडराइड है क्योंकि है सबस्क्रोइब रॉप से यह डबल वांड वह एच एच और एड्रेड क्या होता है पानी निकलना एंडरास कर ना पानी निकालना यह बन जाएगा एंटू फाइख लो फिर आकसाइड अच्छ नेंग्ड़ाइड ना हम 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 और एंटू फाइब को अगर कर दूं तो फाइब करने क्या बनेंगे था एंटू ओ त्री प्लस और तो अब एंटू अब ट्री बी तो डी कंपोज होता है यहां पर जो फाइनल प्रड़क्ट बनेगा क्या बनेगा एन ओटू प्लस एन अफ़ाइब कर सकते तो मने यह बनाए एंटू का बताओ नो का इसको लोन पर डोनेट कर दो कॉडिनेट बॉंट से यह कर सकते नहीं तो फिर इसको ऐसे भी कर सकते हैं कि बीच वाले नाइट्रोजन को बोलो दो इधर बना ले दो इधर बना ले इधर हो गया इधर हो गया अगर वह चार्बाइब बनाएगा तो फिर प्लस आएगा और इस पर माइनस आएगा थी भी इस्ट्रक्चर पॉसिबल ले वह वी वैसे द्यान से सोचो तो उसमें भी जो लोन पर डोनेशन और इस पर उसको प्लस और माइनस लिख सकते हैं पर प्लास और माइनस तो कॉडिनेट बांड को तोड़के अपने लिखी सकते हैं तो अगर हम बात करें तो ओपें माइनस ज्यादा बेटर है एस कंपेर टू नाइट्रोजन पर माइनस नेक्स्ट एनो और डॉबल बॉंडो नाइट्रोजन के पास एक एलेक्ट्रोण खाली बढ़ रहे हैं है ना ऐसा एनो एनो टू कर सक्ट्रूर सोच्छों कि यह भी एक और इलेक्ट्रोण स्पीशीज है बताओ कोडिनेट बांड की जुरत है क्या हाँ तो नाइट्रोजन पर पास पांच है एक डबल बॉंड हो और यह कोडिनेट बॉंड ऐसे टरके यह एनो टू का हो गया अगर इसका ही डायमर बनाओ एन्टू ओफॉर बताओ कैसा बनेगा तो क्या वो जो सिंगल इलेक्ट्रॉन है वो दोनों बांड बना लेंगी तो बैस इसे और डबल बांड लो बन गेंटो फॉर एन्टो फ्लोर एन्टो फ्री का एन्टो फाइफ तो बनाए लिए एन्टो थ्री में क्या करेंगे अ हाँ थे लोन पेर पूरा जाता है आई बात समझ में का ले लोनाइब च्ट्राइब लोन आड़ चाहिता मेंना अुट्राइब करेंगे अ हाल चार लोनाइब बनाएब बनाएबर चाहितारा है